नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करता हूं सभी अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों मैं हूं रवि, स्वागत है आपका अपना YouTube channel science guru Ravi में। दोस्तों हम पढ़ रहे थे nervous system अर्थात तंत्रिका तंत्र। दोस्तों तंत्रिका तंत्र में आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन सभी क्वेश्चनों पर हम डिस्कस कर रहे थे। दोस्तों पिछली वीडियो में हमने 10 क्वेश्चन डिस्कस किए थे। आज दोस्तों हम शुरुआत करने वाले हैं ग्यारहवें क्वेश्चन से। दोस्तों इस वीडियो में लिए हुए सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट व सिलेक्टेड है। आप कोई सी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो, मैं आपको बता दूं मैं बायोलॉजी की चैप्टर वाइज एमसीक्यू सीरीज करवाता हूं। दोस्तों अब तक मैंने ब्लड, विटामिन, प्रजनन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, श्वसन तंत्र आदि की एमसीक्यू सीरीज करवा रखी है। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो देखनी है तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज हम शुरुआत करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 11 से। आइए देखिए, क्वेश्चन नंबर 11 कहता है मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका है। Option number A neuron, option number B शुक्राणु, ऑप्शन नंबर सी अंडाणु, ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए न्यूरॉन। दोस्तों न्यूरॉन मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका है। अगर दोस्तों मैं शुक्राणु की बात करूं तो ये दोस्तों मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका है। मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका है। सबसे छोटी क्या है दोस्तों? कोशिका है। अगर दोस्तों मैं अंडाणु की बात करूं तो अंडाणु मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है, सबसे बड़ी कोशिका है। एक बार और देखिए दोस्तों, आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है कि मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका है, तो दोस्तों कौन है? न्यूरॉन, जिसे दोस्तों तंत्रिका कोशिका भी कहा जाता है। मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है दोस्तों? तो शुक्राणु है। और मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? तो दोस्तों अंडाणु है। दोस्तों आपने एक नाम सुना होगा माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा संसार की सबसे छोटी कोशिका है। माइकोप्लाज्मा संसार की सबसे छोटी कोशिका है। इसका आकार होता है दोस्तों 0.1 माइक्रोमीटर। कितना होता है? 0.1 माइक्रोमीटर होता है। और, और दोस्तों संसार की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? तो दोस्तों वो है शुतुरमुर्ग का अंडा। कौन सी है दोस्तों? शुतुरमुर्ग का अंडा।
ये संसार की सबसे बड़ी कोशिका है। दिख तो रहा है ना आपको, संसार की सबसे बड़ी कोशिका है। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, अगर नहीं आया तो कोई बात नहीं, एक बार और रिवीजन करवा देते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 कहता है मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका है। Option number A neuron, option number B शुक्राणु, ऑप्शन नंबर सी अंडाणु, ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा न्यूरॉन, जिसे दोस्तों तंत्रिका कोशिका भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी की बात करें शुक्राणु की, तो दोस्तों ये मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका है। ऑप्शन नंबर सी की बात करें अंडाणु की, तो दोस्तों ये मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है। अगर दोस्तों संसार की सबसे छोटी कोशिका की बात करें दोस्तों तो ये है माइकोप्लाज्मा, इसका आकार होता है 0.1 माइक्रोमीटर। अगर दोस्तों संसार की सबसे बड़ी कोशिका की बात करें दोस्तों तो शुतुरमुर्ग का अंडा होता है, जो कि संसार की सबसे बड़ी कोशिका है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 12 की। आइए देखिए, क्वेश्चन नंबर 12 कहता है मानव शरीर में सबसे कम पुनरुद्भवन की क्षमता पाई जाती है। Option number A neuron, option number B liver, option number C हृदय, ऑप्शन नंबर डी फेफड़े। दोस्तों किसी भी क्वेश्चन का आंसर देने से पहले आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आना चाहिए, तब जाकर आप किसी क्वेश्चन का आंसर दे पाते हो। तो दोस्तों इसमें एक शब्द है पुनरुद्भवन। इस पुनरुद्भवन का मतलब क्या है दोस्तों? पुनरुद्भवन का मतलब है विकसित होना। जैसे कि एग्जाम्पल, अपने जो नाखून होते हैं, इन नाखूनों को हम काट देते हैं। काटने के बाद में थोड़े दिन बाद में हम देखते हैं कि हमारे नाखून विकसित हो जाते हैं, पुनः डेवलपमेंट हो जाते हैं, यानी कि पुनः इनका निर्माण हो जाता है। उसी तरीके से दोस्तों मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है कि मानव शरीर में सबसे कम पुनरुद्भवन की क्षमता पाई जाती है, ये आपके ऑप्शन है, तो आपको इनमें से किसी एक का आंसर देना है। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा न्यूरॉन। दोस्तों न्यूरॉन को तंत्रिका कोशिका भी कहा जाता है, तंत्रिका कोशिका भी कहा जाता है। और दोस्तों ये क्या काम करती है? ये सूचनाओं का ट्रांसफर करने का कार्य भी करती है। तो दोस्तों इसमें जो पुनरुद्भवन की जो क्षमता है, जो विकसित होने की जो क्षमता है दोस्तों, वो सबसे कम पाई जाती है। इसमें दोस्तों पुनरुद्भवन की क्षमता सबसे कम पाई जाती है। अब ये बात तो सही है कि भाई इसमें तंत्रिका कोशिका में, न्यूरॉन में पुनरुद्भवन की क्षमता सबसे कम पाई जाती है, लेकिन अब बात यह आती है कि मानव शरीर में ऐसा कौन सा अंग है जिसकी पुनरुद्भवन की क्षमता सर्वाधिक है। देखिए दोस्तों, हमारा जो लीवर होता है, जिसे यकृत भी कहा जाता है, इस लीवर की पुनरुद्भवन की क्षमता होती है दोस्तों वो सर्वाधिक होती है।
कैसी होती है दोस्तों? सर्वाधिक होती है। दोस्तों इसमें इसका एक रीजन है, वो रीजन क्या है दोस्तों कि इसमें एक सेल्स पाई जाती है, उस सेल्स का नाम है हिपेटिक सेल। इसे हिपेटिक कोशिका भी कहा जाता है। दोस्तों लीवर में उपस्थित हिपेटिक कोशिका की पुनरुद्भवन की क्षमता या विकसित होने की क्षमता सर्वाधिक पाई जाती है। दोस्तों यही कारण है कि लीवर की विकसित होने की क्षमता सर्वाधिक है। तो दोस्तों आशा करता हूं ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर तेरह की। आइए देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है हमारे मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान करने के लिए मस्तिष्क के चारों ओर एक झिल्ली पाई जाती है, उसे कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए है आपका मेनिंजिस झिल्ली, ऑप्शन नंबर बी है कॉर्निया झिल्ली, ऑप्शन नंबर सी है पेरिकार्डियक झिल्ली, ऑप्शन नंबर डी है पेरिटोनियम झिल्ली। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों मेनिंजिस झिल्ली हमारे ब्रेन के चारों ओर सुरक्षा प्रदान करने के लिए लगी हुई होती है और दोस्तों ये तीन परतों से मिलकर के बनी हुई होती है, पिया मेटर, एरेक्नोइड और ड्यूरा मेटर। अगले क्वेश्चन में हम डिटेल में इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। फिलहाल आपको ये ध्यान रखना है कि हमारे मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान करने के लिए मस्तिष्क के चारों ओर एक झिल्ली पाई जाती है, उसे कहा जाता है दोस्तों मेनिंजिस झिल्ली। अगर दोस्तों मैं कॉर्निया झिल्ली की बात करूं तो हमारी आंख को हमारी आंख को सुरक्षा प्रदान करने के लिए एक झिल्ली पाई जाती है दोस्तों, उसे कहा जाता है कॉर्निया झिल्ली। अगर दोस्तों मैं हृदय की बात करूं, हमारा जो हृदय होता है, इस हृदय को सुरक्षा प्रदान करने के लिए भारी आघातों से हृदय के ऊपर स्वयं की एक झिल्ली पाई जाती है दोस्तों, उसे कहा जाता है पेरिकार्डियम। उसी प्रकार दोस्तों हमारे जो फेफड़े होते हैं उन फेफड़ों को बाहरी आघातों से सुरक्षा प्रदान करने के लिए एक झिल्ली पाई जाती है दोस्तों, उसे कहा जाता है पेरिटोनियम झिल्ली। दोस्तों आशा करता हूं ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर दोस्तों नहीं आया तो कोई बात नहीं, एक बार और रिवीजन करवा देता हूं, तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। छोटा भाई हो यार, इतना सा तो आप कर ही सकते हो। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है हमारे मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान करने के लिए मस्तिष्क के चारों ओर एक झिल्ली पाई जाती है, उसे कहा जाता है। तो दोस्तों उसे कहा जाता है मेनिंजिस झिल्ली। ये तीन परतों से मिलकर के बनी होती है दोस्तों, पिया मेटर, एरेक्नोइड और ड्यूरा मेटर। अगले क्वेश्चन में डिटेल में चर्चा करने वाले हैं इन तीनों पर क्या होता है क्या नहीं होता। उसके अलावा दोस्तों हम बात करें कि कॉर्निया झिल्ली की, तो दोस्तों हमारी आंख को सुरक्षा प्रदान करने के लिए दोस्तों एक झिल्ली होती है, उसे कहा जाता है कॉर्निया झिल्ली। ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों पेरिकार्डियक।
हमारे हृदय को बाहरी सुरक्षा प्रदान करने के लिए, हमारे हृदय को बाहरी आघातों से बचाने के लिए दोस्तों एक झिल्ली पाई जाती है, उसे कहा जाता है पेरिकार्डियम। हमारे फेफड़े को सुरक्षा प्रदान करने के लिए दोस्तों एक झिल्ली लगी होती है, पेरिटोनियम झिल्ली। एक झिल्ली लगी होती है दोस्तों, पेरिटोनियम झिल्ली। हमारे फेफड़े को सुरक्षा प्रदान करने के लिए, बाहरी आघातों से सुरक्षा प्रदान करने के लिए स्वयं के ऊपर, फेफड़ों के ऊपर एक झिल्ली लगी होती है दोस्तों, उसे कहा जाता है पेरिटोनियम झिल्ली। तो दोस्तों आशा करता हूं अब ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर चौदह की। आइए देखिए, क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है मेनिंजिस झिल्ली तीन परतों से मिलकर बनी होती है, वह है option number A pia mater, option number B arachnoid, option number C dura mater, option number D उपरोक्त सभी। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। यानी कि दोस्तों जो मेनिंजिस झिल्ली होती है वो इन तीनों परतों से मिलकर के बनी हुई होती है। दोस्तों मेनिंजिस झिल्ली मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में डिटेल में समझाया था कि मेनिंजिस झिल्ली हमारे मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान करने के लिए मस्तिष्क के ऊपर एक आवरण होता है, एक झिल्ली होती है दोस्तों, उसे ही मेनिंजिस झिल्ली नाम दिया गया था। मैंने पिछले क्वेश्चन में यह भी आपको बताया था कि मेनिंजिस जो झिल्ली होती है ये तीन परतों से मिलकर के बनी हुई होती है। नंबर एक पर बात करें दोस्तों तो पिया मेटर, इसे दोस्तों हिंदी में मर्दू तालिका भी कहा जाता है, मर्दू तालिका। ये सबसे अंदर वाली परत होती है दोस्तों, ये सबसे अंदर वाली परत होती है। अगर दोस्तों एरेक्नोइड की बात करें तो दोस्तों इसे ये आती है नंबर दो पर, और दोस्तों इसका हिंदी में जो नाम होता है वो होता है दोस्तों जाल तालिका, जाल तालिका। ये दोस्तों मध्य वाली परत होती है। अगर नंबर तीन पर बात करें दोस्तों तो वो होती है ड्यूरा मेटर, इसे दोस्तों हिंदी में कहते हैं दृढ़ तालिका, और ये दोस्तों सबसे बाहरी परत होती है, ये सबसे बाहरी परत होती है। दोस्तों आपस में ये परत ऊतकों की सहायता से जुड़ी हुई होती है। दोस्तों आपस में ये परत ऊतकों की सहायता से जुड़ी हुई होती है। दोस्तों किसी जीवाणु के कारण, किसी बैक्टीरिया के कारण दोस्तों अगर इनमें सूजन आ जाता है दोस्तों तो एक बीमारी होती है बहुत खतरनाक, जिसे कहा जाता है दोस्तों meningitis, meningitis बीमारी या meningitis रोग। इसे दोस्तों हिंदी में दिमागी बुखार भी कहा जाता है। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि meningitis रोग का संबंध किस बीमारी से है, तो दोस्तों meningitis रोग का संबंध किस अंग से है, सॉरी, तो किस अंग से है दोस्तों, मानव मस्तिष्क से है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर।
दोस्तों अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर पंद्रह की। आइए देखिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है meningitis रोग का संबंध है। Option number A human brain, option number B liver, option number C heart, option number D kidney. अभी दोस्तों मैंने पिछले क्वेश्चन में डिस्कस किया था कि जो meningitis जो रोग है दोस्तों इसका संबंध किससे है, तो इसका संबंध है दोस्तों option number A human brain से। दोस्तों आपको एक कहानी में एक बार और समझा देता हूँ। दोस्तों होता क्या है, मानव मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान करने के लिए मस्तिष्क के ऊपर एक झिल्ली लगी हुई होती है। दोस्तों उस झिल्ली को कहा जाता है मेनिंजिस झिल्ली। दोस्तों ये मेनिंजिस झिल्ली तीन परतों से मिलकर के बनी हुई होती है, पिया मेटर, एरेक्नोइड और ड्यूरामेटा। दोस्तों पिया मेटर को हिंदी में कहा जाता है मृदु तालिका, एरेक्नोइड को कहा जाता है दोस्तों जाल तालिका और दोस्तों पिया में ड्यूरामेटर को कहा जाता है दोस्तों दृढ़ तालिका। दोस्तों अगर इन तीनों परतों में किसी बैक्टीरिया के कारण, किसी जीवाणु के कारण अगर दोस्तों सूजन आ जाता है दोस्तों, तो उस बीमारी को कहा जाता है meningitis. इसे दोस्तों हिंदी में दिमागी बुखार भी कहा जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछा है कि निम्न में से किसका संबंध किस अंग से संबंधित है meningitis बीमारी। तो दोस्तों किस अंग से संबंधित है? मानव मस्तिष्क से संबंधित है meningitis रोग। तो दोस्तों आशा करता हूं ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर सोलह की। आइए देखिए, क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है मस्तिष्क की पूंछ मस्तिष्क के किस भागों से मिलकर बनी होती है? Option number A mid brain, option number B pons, option number C medulla oblongata, option number D उपरोक्त सभी। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। दोस्तों मस्तिष्क की जो पूंछ होती है ये मस्तिष्क के किन भागों से मिलकर के बनी हुई होती है? तो दोस्तों मध्य मस्तिष्क से मिलकर बनी होती है और दोस्तों पश्च मस्तिष्क के इन दो भागों से मिलकर के बनी हुई होती है पोन्स और मेडुला ओब्लिंगाटा। दोस्तों अधिकांश एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है और दोस्तों आगे भी पूछे जाने की संभावना है। अब दोस्तों बात करते हैं कि भाई साहब ये मिड ब्रेन होता है, इसका कार्य क्या होता है? तो देखिए दोस्तों हमारे कान से और हमारी आंख से आने वाले संकेतों को जो नियंत्रण करने का कार्य करता है दोस्तों वो करता है मध्य मस्तिष्क। आंख से और दोस्तों कान से आने वाले संकेतों को नियंत्रण करने का कार्य कौन करता है? हमारा मध्य मस्तिष्क करता है। अगर दोस्तों मैं पोन्स की बात करूं कि पोन्स क्या करता है, तो दोस्तों अंगों से आने वाले संकेतों को मस्तिष्क के किस भाग में पहुंचाना है उसका कार्य करता है दोस्तों पोन्स।
अब बात आती है दोस्तों option number C medulla oblongata क्या करता है। तो देखिए दोस्तों मेडुला ओब्लिंगाटा जो होता है ये पश्च मस्तिष्क का एक भाग है और दोस्तों ये अनैच्छिक क्रियाओं को कंट्रोल करने का कार्य करता है। अनैच्छिक क्रियाओं का मतलब क्या है, जैसे कि दोस्तों डकार आना, हिचकी आना, उल्टी आना, दस्त आना, आंखों का छपकना, इन सारी क्रियाओं को दोस्तों कौन कंट्रोल करता है, तो ये मेडुला ओब्लिंगाटा करता है। और भी बहुत सारी क्रिया है जैसे कि हमारे शरीर में होती है पाचन क्रिया, श्वसन क्रिया, रक्त परिसंचरण क्रिया, उत्सर्जन क्रिया, इन सभी क्रियाओं को कौन कंट्रोल करता है दोस्तों, तो इन सभी क्रियाओं को कंट्रोल करने का कार्य करता है मेडुला ओब्लिंगाटा। तो दोस्तों आशा करता हूं ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर सत्रह की। आइए देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। Option number A prosencephalon, option number B mesoencephalon, option number C rhombencephalon, option number D कोई नहीं। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए प्रोसेनसेफेलोन। दोस्तों प्रोसेनसेफेलोन को दोस्तों अग्र मस्तिष्क कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अग्र मस्तिष्क कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों मीजोएनसेफेलोन की बात करें तो दोस्तों इसे मध्य मस्तिष्क कहा जाता है, इसे मध्य मस्तिष्क कहा जाता है। और दोस्तों रोम्बोएनसेफेलोन की बात करें तो दोस्तों इसे पश्च मस्तिष्क कहा जाता है। अगर दोस्तों मैं आपको ऑप्शन में ये सब देता तो दोस्तों आप इस क्वेश्चन को अच्छे से कर सकते थे, लेकिन मैंने दोस्तों आपको घुमाने के लिए आपसे एग्जामिनर कैसे किस तरीके से भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो आपको दोस्तों सब चीजें याद रखनी है। मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है दोस्तों, तो प्रोसेनसेफेलोन है, जिसे दोस्तों अग्र मस्तिष्क भी कहा जाता है। अगर दोस्तों बात की जाए कि मानव मस्तिष्क का सबसे छोटा भाग कौन सा है, तो दोस्तों सबसे छोटा भाग होता है मध्य मस्तिष्क, सबसे छोटा भाग, सबसे छोटा भाग। तो दोस्तों आशा करता हूं अब ये कहानी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 18 की। आइए देखिए क्वेश्चन नंबर 18 कहता है मानव मस्तिष्क का सबसे छोटा उपभाग है। दोस्तों पिछले क्वेश्चन में हमने भाग पर डिस्कस किया था, अब आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है कि मानव मस्तिष्क का सबसे छोटा उपभाग है। Option number A cerebellum, option number B cerebrum, option number C thalamus, option number D medulla oblongata. तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number A cerebellum. Cerebellum को दोस्तों अनुमस्तिष्क भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? अनुमस्तिष्क भी कहा जाता है।
इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? अनुमस्तिष्क भी कहा जाता है। और दोस्तों ये मानव शरीर का सबसे छोटा उपभाग है। अगर दोस्तों मैं ऑप्शन नंबर बी की बात करूं सेरेब्रम, इसे दोस्तों कहा जाता है प्रमस्तिष्क। इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? प्रमस्तिष्क कहा जाता है। और ये अग्र मस्तिष्क का भाग है और दोस्तों ये पश्च मस्तिष्क का भाग है। दोस्तों जो प्रमस्तिष्क होता है ये मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा उपभाग है। मानव मस्तिष्क का दोस्तों ये सबसे बड़ा उपभाग है, सबसे बड़ा उपभाग है, सबसे बड़ा उपभाग है। तो दोस्तों ये कहानी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। दोस्तों मानव शरीर का सबसे छोटा जो उपभाग होता है दोस्तों वो होता है अनुमस्तिष्क, जिसे दोस्तों सेरेबेलम भी कहा जाता है। मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा दोस्तों जो उपभाग होता है वो होता है दोस्तों सेरेब्रम, जिसे दोस्तों प्रमस्तिष्क भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये कहानी आशा करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर उन्नीस की। आइए देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस कहता है हमारे मस्तिष्क में कितना ब्लड स्टोर होता है। लग, लगभग में आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है। ऑप्शन नंबर ए दो से लेकर के ढाई litre, option number B point पाँच लीटर, ऑप्शन नंबर सी एक लीटर, ऑप्शन नंबर डी एक पॉइंट पाँच लीटर। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए दो से लेकर के दो पॉइंट पाँच लीटर दोस्तों हमारे मस्तिष्क में ब्लड स्टोर होता है। दोस्तों मानव शरीर में जितना भी ब्लड पाया जाता है उसमें से दो से लेकर के ढाई लीटर ब्लड आपके मस्तिष्क में स्टोर होता है। इस क्वेश्चन का मतलब ये है। तो दोस्तों आशा करता हूं ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अंतिम क्वेश्चन की ओर। दोस्तों आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस। आइए देखिए क्वेश्चन नंबर बीस कहता है मस्तिष्क के किस भाग को जीवन का आधार, जीवन का आधार कहा गया है। Option number A pons, option number B medulla oblongata, option number C cerebellum, option number D कोई नहीं। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी सेरेबेलम। अब दोस्तों बात यह आती है कि भैया मस्तिष्क के किस भाग को जीवन का आधार कहा गया है, तो सेरेबेलम को कहा गया है, लेकिन क्यों कहा गया है दोस्तों उसका एक रीजन, इसे छोटा दिमाग भी कहा जाता है, इसे छोटा दिमाग भी कहा जाता है और इसे हिंदी में कहा जाता है दोस्तों अनुमस्तिष्क। दोस्तों ये क्या करता है, देखिए ये करता है दोस्तों नंबर एक पर बात आती है कि आपकी जो भाषा होती है, जो लैंग्वेज होती है, उसको कंट्रोल करने का कार्य करता है, आपकी बोलने की क्षमता को कंट्रोल करने का कार्य करता है। दूसरी बात, आपके शरीर को संतुलन बनाए रखने का कार्य करता है। आपकी जो पेशी संकुचन होता है दोस्तों, आपकी मांसपेशियों के बीच में जो संकुचन होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है, उनको कंट्रोल करने का कार्य करता है। इस कारण दोस्तों इससे सेरेबेलम को, अनुमस्तिष्क को जीवन का आधार कहा गया है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये कहानी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आपके पास हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। मिलते हैं दोस्तों nervous system अर्थात तंत्रिका तंत्र की नेक्स्ट सीरीज में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत। आपका ही छोटा भाई हो यार, इतना सा तो आप कर ही सकते हो। चलो बाय, लव यू।